तो नमस्ते वाई लोग उम्मीद करता हम सब सही होंगे आप जैसे कि आप सभी जानते हैं 19 तरिक को इंडिया और मांगलादेश का टेस्ट में शुरू होने वाला है उसी मेज को लेके जो हाली में प्रैक्टिस कर रहे हैं हमारे इंडियन टीम के खिलाडी जिसमें बिराड को स्टेडियम के एक वाल टूड यह दिवाल तो भाई कोली भाई कि तो पहनी बाद यह जो टीटी से सन्यास ले चुके हैं फिर भी उनके अंदर का जो खिलाडी है ना ओ नहीं निकल रहा है वैसे विराड कोली एक लोते हैसे खिलाने है जिनका तीनों फर्मेंट में 50 में और अब जो बिराड कोली सन्यास ले ही चुके हैं टी टुएंडी से तो अभी किसी विखिलाडी को जो बिराड कोली से कॉम्पेर करने की ज़रूरत नहीं है अभी अगर किसी का कॉम्पेर हो गया तो स्रीफ सुडिय कुमार यादब से होगा अभी हाली में ट्रेवे कोली का जो फिटनेस है किस लेवल का है इसी बीच में पाकिस्तान वाले बात आ जाएगा उनको तो साला घरोई मेंच में उनकी फिल्डिंग ढंग से नहीं हो रही है अब उधर हो जो बंगलादे से के बहम पाल के रखाएगी हम दो टेस्स में जीतने के लिए हैं अब यह कम से कम ड्रॉ करा के जाएं या ड्रॉ करने की कोशिज करें पाकिस्तान टीम नहीं है इंडिया यहां तुम हार होगे हंडेट परसन और बूरी तरीके से हार होगे क्योंकि रुवित ने अपना मास्टर माइंड लगा लिया है उन्होंने जो है अब तक टेस्ट में अच्छ जल्दी से जल्दी ऑल आउट हो जाए अगर इंडिया पहले बेटिंग कते तो चाहिड से बाद है छे साथ साराम से रन बना लेगी अब इसके बाद उनको दो परिमें भी तीन-चार सो बनने नहीं देगा इसलिए जो एक तीन स्पेस्यल स्पिनल रखा है जड़े जाड़ बड़ जी साला से इंडिया टेम प्रैक्टिस कर रही है वह मुझे लगता है कि टेस्ट तीन दिन में समाप्त कर देगा कि अस्टेलिया जैसे टीम को तीन दीन में इंडिया टेस्ट में हरा दे रही थी अब पांस दिन तक टेस्ट में नहीं जा रहा वो मज आ गया है फिर में इंट्रेस्टिंग हो गया ना इने खिलाडियों के बज़े से बड़ उम्मिद करता हूं कि यह में थोड़ा सच अच्छे खेलें इंडिया ही खेलें पहले बेटिंग करके और चार दिन कम सिकांग लेखे जाएं बागे आप लोग क्या चाहते हों इसे कमेंडें डाल दो क्या थे खेले खेले आ इंटे जाएं लेखे जाले किस अधर सेफे एले करता है उक्छे हो पिले कि यह